काश माँ के बाद मायका उतना ही प्यारा होता। निधि और दीपक दोनों रात को टीवी देख रहे थे। अचानक फ़ोन की घंटी बजी। दीपक की बहन शेफाली का फ़ोन था। शेफाली और दीपक काफ़ी देर तक बात करते रहे। उनकी बातों से निधि को अंदाज़ा लग गया था शेफाली के घर में कुछ ठीक नहीं है और शेफाली अपना घर छोड़ना चाहती है। दीपक अपनी बहन से बहुत प्यार करता था। माँ बाप के बाद भाई माँ बाप की जगह था। ईश्वर का दिया हुआ उसके पास सब कुछ था। वह नहीं चाहता था उसके होते हुए उसकी बहन घुट घुट कर जिए। उसने बहन को कुछ दिन के लिए अपने घर बुला लिया ताकि उसे कुछ समय मिल जाए सोचने समझने के लिए। कभी कभी ऐसा होता है, एक साथ रहते हुए जब रोज़ कलह कलेश होने लगता है तब वातावरण बहुत बोझिल सा हो जाता है और कोई भी बात समझने की शक्ति नहीं रहती। कुछ समय दूर रहकर एक दूसरे की कद्र और ज़रूरत समझ में आती है। यह सोचकर दीपक ने शेफाली को बुला लिया। शेफाली को अपने भाई पर बहुत विश्वास था कि उसका भाई उसे सहारा ज़रूर देगा। ससुराल से दुखी मन से आई थी। शेफाली के टूटे हुए मन को सहारे की बहुत ज़रूरत थी, लेकिन जैसा उसने सोचा था ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। भाई कितना भी अच्छा क्यों ना हो, जब तक भाभी की मर्जी ना हो घर का माहौल अच्छा नहीं हो सकता। शेफाली को अपनी माँ की बहुत याद सताने लगी। अगर माँ होती तो उसकी तकलीफ और अच्छे से समझ पाती। दीपक शेफाली का अच्छे से ध्यान रखता था, पर यह सब उसकी पत्नी निधि को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था। उसे लगने लगा कि कहीं शेफाली हमेशा के लिए ही यहाँ ना रुक जाए। निधि चलते फिरते कुछ ना कुछ ताने देकर एहसास कराती रहती है, घर छोड़ने वाली लड़कियों का कोई घर नहीं होता, जैसे भी हो ससुराल में ही रहो। उसके इस इशारे को खूब समझती थी शेफाली, लेकिन अपने भाई से भी कहती तो कैसे कहती। वह अपने भाई का घर छोड़ना नहीं चाहती थी, लेकिन मन ही मन उसने फैसला कर लिया कि वह अब यहाँ नहीं रुकेगी। उसे अच्छी तरह एहसास हो गया था कि यह अब मेरा मायका नहीं है, यह भाभी का घर है। जिस दर्द की दवा के लिए आई थी यहाँ, वह ठीक होने की जगह और बढ़ रहा था। उसे माँ के प्यार की कीमत समझ आ गई थी। तभी तो कहते हैं माँ की जगह दुनिया में कोई नहीं ले सकता और माँ बेटी का रिश्ता अनमोल है। दीपक को सब समझ में आ रहा था, लेकिन वह शांति की वजह से चुप रहता था। कुछ दिनों में ही शेफाली का मन भर गया। उस घर में जहां माँ के रहते कभी मन भर ही नहीं सकता था, और शेफाली वापस वहीं लौट आई। आज उसे सगे भाई का घर अपनी सहेली के घर से भी ज़्यादा पराया लग रहा था। शेफाली ने सोचा वह कहीं भी रह लेगी, लेकिन किसी पर बोझ नहीं बनेगी। उसने अपने पैरों पर खड़े होने का निर्णय लिया। शायद उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी था। काश माँ के बाद भी मायका बेटियों का उतना ही प्यारा लगता। काश भाभियाँ समझ पाती मायका बेटियों के लिए क्या होता है। आपके इस कहानी के बारे में क्या विचार हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा एंड जय श्री राधे।